हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Pagemaker के अंदर का टूल बॉक्स क्या होता है, टूल बॉक्स में कितने टूल होते हैं, उनका उपयोग क्या है तथा उनका नाम क्या है, और साथ ही साथ सीखेंगे अगर एडोब Pagemaker के अंतर्गत टूल बॉक्स हाइड हो जाए तो उसे कैसे हम दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम Pagemaker को ओपन कर ले रहे हैं। इसके पिछले वाले वीडियो में हमने बताया था Pagemaker को 11 तरीके से ओपन करना। अगर जो वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो इसी प्लेलिस्ट में या मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को अवश्य देख लीजिए, जिससे आप किसी भी सॉफ्टवेयर को कम से कम 10 तरीके से ओपन करना सीख जाएंगे। फिलहाल कोई भी विंडो में हो तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से विंडो प्लस are की प्रेस करें। जैसे ऐसा करेंगे तो रन का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। उसके सर्च बॉक्स यानी कि ओपन का जो बॉक्स होता है वहां पे टाइप करना है पी एम सत्तर और ओके को क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो एडोब Pagemaker 7.0 ओपन होना शुरू हो जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। लगभग लगभग 2 से ये 10 सेकंड के अंदर एडोब Pagemaker आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ओपन होकर तैयार हो जाएगा कार्य करने के लिए। ध्यान रहे दोस्तों कि Pagemaker के अंतर्गत सबसे पहले हमें पब्लिकेशन लेना होता है, तो उसके लिए फाइल मेनू में जाएं और न्यू को क्लिक करें। जैसे न्यू को क्लिक करते हैं तो डॉक्यूमेंट सेटअप का एक विंडो आ जाता है। तो यहाँ ध्यान दें दोस्तों कि आपको पेज साइज के अंतर्गत ए फोर सेलेक्ट कर लेना है। क्योंकि अभी देखेंगे हमने जैसे फाइल को क्लिक करके नए डॉक्यूमेंट के लिए न्यू कमांड को क्लिक किया, डॉक्यूमेंट सेटअप आ गया और उसके अंदर ऑटोमेटिक ही ए फोर है। अगर जो आप अपने कंप्यूटर में कर रहे होंगे दोस्तों तो लेटर या कोई अन्य साइज होगा। तो ये भी आपको हम अगले अध्याय में सिखाएंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर फोकस करने वाली बात थी कि आपने देखा ए फोर पहले से सेलेक्ट था। अक्सर Pagemaker में लोग काम करते वक्त ए फोर साइज ही लेते हैं, तो बार-बार इसमें समय वेस्ट करने की क्या जरूरत है। आप इसे सेट कर सकते हैं कि जो पेज चाहिए वही पेज बार-बार आए। यहाँ पर दोस्तों सिंपल नंबर ऑफ पेजेस के अंतर्गत कितना पेज चाहिए वो टाइप कर लेना है और पेज का नंबर कहाँ से स्टार्ट हो वो टाइप कर लेना है। तो मैंने नंबर ऑफ पेजेस 10 टाइप कर लिया है और स्टार्ट पेज पे मैं 2 टाइप कर लूंगा कि हमारे पेज का नंबरिंग स्टार्ट करे 2 से, और ओके को क्लिक कर देना है। जैसे ऐसा करते हैं तो यह अनटाइटल पब्लिकेशन ओपन हो जाता है। नीचे आकर देखेंगे तो हमें 10 पेज मिल चुके हैं और स्टार्टिंग कहाँ से हुआ है तो 2 से हुआ है। अब इस Pagemaker में सबसे ज्यादा उपयोग में आने वाला ये बॉक्स जो आप देख रहे हैं इसे बोलते हैं टूल बॉक्स। टूल बॉक्स का उपयोग Pagemaker में कार्य करते समय टेक्स्ट को टाइप करने, उसे मूव करने, रोटेट करने, लाइन ड्रॉ करने, सर्कल बनाने, जूम इन जूम आउट करने के लिए किया जाता है। इन सभी कार्यों को करने के लिए टूल बॉक्स के अंतर्गत अलग-अलग टूल बनाए गए हैं जिनका अलग-अलग नाम है और अलग-अलग कार्य है। इन्हीं टूल्स को हम एक-एक करके सीखेंगे। चलिए सबसे पहले हम यह सीख लेते हैं कि बाय the way गलती से अगर जो आपके Pagemaker के अंतर्गत टूल बॉक्स हाइड हो जाए तो क्या करेंगे, उसके लिए दोस्तों विंडो मेनू में जाना है। देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है हाइड टूल्स। जैसे इसे क्लिक करते हैं तो देखें हमारा टूल बॉक्स गायब हो गया। अगर जो ऐसा ही आपके कंप्यूटर में हो, गायब हो गया हो, तो आप विंडो में जाएं। अब देखेंगे तो यहाँ पे शो टूल्स नाम का कमांड सक्रिय है, इसे क्लिक कर देना है, ये आ जाएगा। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि अगर जो आप Pagemaker में काम कर रहे होते हैं और विंडो में जाते हैं तो शो टूल्स डिस्प्ले या हाइड डिस्प्ले हो रहा होता है, लेकिन हमारा टूल बॉक्स गायब रहता है। तो उस अवस्था में अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से टैब की को प्रेस करके आप इसे कुछ देर के लिए हाइड कर सकते हैं और फिर इसे शो कर सकते हैं, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं टूल बॉक्स के अंतर्गत मौजूद सभी टूल्स का नाम और साथ ही साथ उनका उपयोग। Pagemaker को ओपन करते ही टूल बॉक्स के अंतर्गत ऑटोमेटिक सबसे पहले जो एरो के निशान वाला टूल देख रहे हैं, ये ऑटोमेटिक सेलेक्टेड रहता है, जिसे सिलेक्शन या पॉइंटर टूल कहते हैं। इसका उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करने या रिसाइज करने के लिए किया जाता है। तो अभी तो हमारे पब्लिकेशन के अंतर्गत कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है जिसकी मदद से हम इसे समझ सकें। इसके लिए हम दूसरे टूल का उपयोग करेंगे और उसका मतलब समझेंगे, फिर से हम पॉइंटर या सिलेक्शन टूल का उपयोग करेंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे टूल की। दूसरे टूल को बोलते हैं टेक्स्ट टूल। टेक्स्ट टूल को सक्रिय करने के लिए इस पे माउस पॉइंटर ले जाएं और इसे क्लिक कर दें। जैसे इसे क्लिक करेंगे तो देखेंगे एक कुछ बॉक्स में सेलेक्टेड नजर आ रहा है। अब पब्लिकेशन के अंतर्गत जब आते हैं तो आपका माउस पॉइंटर एक आई के समान पतली खड़ी लकीर के समान डिस्प्ले होती है। अब यहाँ पर टेक्स्ट को आप दो तरीके से टाइप कर सकते हैं। लेफ्ट बटन को आप दबाए रखिए और ड्रैग कीजिए, या फिर कहीं पर भी आप क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करते हैं तो कर्सर यहाँ पे ब्लिंक करना शुरू कर देता है। अब आप यहाँ पर अपना मैटर टाइप कर सकते हैं। मैंने टाइप किया pawan info tech. चूंकि दोस्तों आज इन सभी टूल्स का नाम और इनका उपयोग समझना है, ध्यान रहे कि इसी वीडियो में आप कंप्लीट रूप से नहीं सीख पाएंगे। इसके लिए मैं एक एक के लिए प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा, सिर्फ एक टूल के लिए कि उसका क्या फीचर्स है पूरा। टोटल 14 के 14 टूल्स का उपयोग मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। इसमें हमें सिर्फ सीखना है कि किस टूल का उपयोग किस लिए किया जाता है। चलिए सबसे पहले मैं टेक्स्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं। अब देखें दोस्तों तो हमने यहाँ पे टेक्स्ट टाइप कर दिया है pawan info tech. अगर जो इसे सेलेक्ट करना हो तो टेक्स्ट मोड में रहते हुए लेफ्ट या राइट की तरफ आप लेफ्ट बटन को दबाकर मूव करेंगे तो यह सेलेक्ट हो जाएगा। तो यह एडिट मोड में है, ये हम प्रक्रिया आगे सीखेंगे। फिलहाल देखते हैं दोस्तों, हमने सीखा टेक्स्ट टूल का उपयोग टेक्स्ट टाइप करने व सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। पहला टूल हमने बताया था सिलेक्शन या पॉइंटर टूल, जिसका उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने या उसे रिसाइज करने के लिए। जैसे देखें अभी ये जो लाइन आप जो देख रहे हैं दो, ये हैंगर है। अब इसमें टेक्स्ट कहाँ तक टाइप होगा, तो जहां तक ये पॉइंट आपको नजर आ रहे हैं नोट्स, तो इसे यहाँ पर क्लिक करके आप छोटा कर सकते हैं, मीन्स रिसाइज कर सकते हैं। साथ ही साथ इसे मूव कर सकते हैं। मूव करने के लिए इस टेक्स्ट पर अपने माउस पॉइंटर को ले जाएं और लेफ्ट बटन को दबाए रखें और इसे ड्रैग करें। कब? जब डॉट डॉट की लाइन डिस्प्ले हो रही हो तब, और जहां पर आपको छोड़ना हो छोड़ दें। अब बात करते हैं तीसरे नंबर की टूल की, तो इसे बोलते हैं रोटेट टूल। रोटेट टूल का उपयोग पब्लिकेशन के अंतर्गत किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी भी दिशा में किसी भी अक्ष पर घुमाने के लिए किया जाता है। घुमाने के लिए देखें यहाँ पर जब एक प्लस साइन में स्टार बना हुआ डिस्प्ले हो तो किसी भी नोड पर आप क्लिक करें और लेफ्ट बटन को होल्ड करके रखें और किसी भी दिशा में इसे मूव करें। आप देखेंगे तो ये रोटेट होता हुआ डिस्प्ले होगा। आप जिस एंगल पे चाहते हैं उसी एंगल पे इसे छोड़ दें या रोटेट हो जाएगा। इसकी मदद से इमेज, टेक्स्ट या कोई भी ऑब्जेक्ट आप रोटेट कर सकते हैं। चौथे नंबर की बात कर लें दोस्तों, तो इसे बोलते हैं क्रॉप टूल, मीन्स इसका नाम है क्रॉप टूल। क्रॉप टूल का उपयोग पब्लिकेशन में लाए गए इमेज को क्रॉप करने के लिए किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एक इमेज इंसर्ट करके इसमें दिखा दूं। इमेज लाने के लिए फाइल मेनू को क्लिक करना है और इसके अंतर्गत प्लेस को क्लिक करना है। जैसे प्लेस को क्लिक करते हैं, प्लेस का एक विंडो खुलकर आ जाता है। अब यहाँ से आप अपना लोकेशन का चुनाव करें जहां पर आपकी फाइल हो। ध्यान रहे दोस्तों, TIF file या PNG file को ही सेलेक्ट करें। तो चलिए हमने इसे सेलेक्ट कर लिया और ओपन को क्लिक कर दिया और यहाँ पे यस, यहाँ पर इसे ड्रैग कर लेते हैं और ये प्लेस कर लेते हैं। तो अभी देखेंगे तो हमारे सामने एक चित्र यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। अब क्रॉप टूल को क्लिक करना है, देखेंगे तो यहाँ पे नोट्स बन चुके हैं कॉर्नर पर। जहां से आपको करना हो क्रॉप, वहां पर क्लिक करें और इसे ऊपर की तरफ मूव करते जाएं। देखें जैसे मुझे सिर्फ गूगल ही चाहिए तो आप जिस दिशा से चाहें उस दिशा से क्रॉप कर सकते हैं। अब अभी हमने बताया था मूव टूल, आप इसे क्लिक करके दूसरी तरफ मूव भी कर सकते हैं। देखो दोस्तों, हमने इसमें से कुछ क्रॉप करके आपको दिखाया। साथ ही साथ अगर जो अनक्रॉप करना हो तो वापस वही प्रक्रिया दोहराएंगे तो यह अनक्रॉप भी हो जाएगा। वैसे दोस्तों मैं क्रॉप के बारे में स्पेशली वीडियो बनाऊंगा, मैंने पहले ही बता दिया कि इन सभी टूल्स का अभी सिंपल उपयोग सीखना है, उसके बाद एक एक टूल का उपयोग विस्तार पूर्वक सीखना है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं पांचवें नंबर की टूल की। तो पांचवें नंबर पे जो टूल है उसे बोलते हैं लाइन टूल। लाइन टूल को जैसे ही क्लिक करते हैं यह सक्रिय हो जाता है, या यूं कहें तो टूल बॉक्स के अंतर्गत किसी भी टूल को सक्रिय करने के लिए उसे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करते हैं तो देखें यहाँ पे प्लस साइन बन गया है। अब आप किसी भी दिशा में किसी भी एंगल पर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, बिल्कुल किसी भी दिशा में आपकी इच्छा जिस दिशा में और जिस एंगल पे हो रही हो उस एंगल पे आप लाइन ड्रा कर सकते हैं। लाइन ड्रा करने के लिए सिंपल लेफ्ट बटन को दबाना है और माउस को ड्रैग करना है वहां तक जहां तक आपको लाइन चाहिए। तो इसकी मदद से आप किसी भी एंगल पर लाइन बना सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं छठवें नंबर टूल की। तो छठवें नंबर टूल का नाम है कांस्टेंट लाइन टूल। जैसे आप इसे क्लिक करते हैं तो देखेंगे सेम जो अभी लाइन टूल के साथ प्रक्रिया हो रही थी वही कांस्टेंट लाइन टूल के साथ है, लेकिन ध्यान रहे इससे 45 अंश पर ही कोई भी लाइन ड्रा कर सकते हैं। जैसे देखें हमने एक लाइन ड्रा किया, अभी किसी भी दिशा में जब आप इसे मूव करेंगे तो यह 45 डिग्री पर ही लाइन को ड्रा करके आपको देगा। देख पा रहे हैं आप किसी भी एंगल पर इसकी मदद से लाइन ड्रा नहीं कर सकते। इस, इसकी मदद से सिर्फ और सिर्फ 45 डिग्री पर ही लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। अब सातवें नंबर टूल की बात कर लें तो इसका नाम है रेक्टेंगल टूल। रेक्टेंगल टूल को क्लिक जैसे ही हम करते हैं तो यह सक्रिय हो जाता है और इस टूल का उपयोग मीन्स रेक्टेंगल टूल का उपयोग आयत या फिर वर्ग बनाने के लिए किया जाता है। इसके बारे में डिटेल में हम आगे सीखेंगे। सिंपल दोस्तों, अगर जो आपको आयत या वर्ग बनानी है तो इस टूल को क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जैसे ही प्लस साइन बने आप लेफ्ट बटन को दबाएं और ड्रैग करते जाएं। देखेंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स क्रिएट हो चुका है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आठवें नंबर की टूल की। आठवें नंबर के टूल का नाम है rectangle frame tool. Rectangle frame tool का उपयोग आयत या वर्ग बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन डिफरेंट क्या है दोनों में दोस्तों, तो ये आयत या वर्ग सिंपल बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन रेक्टेंगल फ्रेम टूल का उपयोग साथ ही साथ टेक्स्ट टाइप करने के लिए भी किया जाता है। जब आप रेक्टेंगल फ्रेम टूल की मदद से कोई भी एक फ्रेम डिजाइन कर लें तो उसके बाद टेक्स्ट टूल को क्लिक करके इस बॉक्स के अंतर्गत क्लिक कर इसमें कोई भी टेक्स्ट आप ऐड कर सकते हैं। जो टेक्स्ट इस बॉक्स को मूव करते वक्त उसी के साथ मूव होगा। चलिए मूव करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए मूव हो रहा है। अभी हमने पॉइंटर या सिलेक्शन टूल का उपयोग आपको बताया था कि इसे रिसाइज करने या फिर मूव करने के लिए किया जाता है। आप देख पा रहे हैं कि इसके साथ टेक्स्ट भी टाइप हुआ है और ये मूव भी हो रहा है। अब बात कर लेते हैं नौवें नंबर की टूल की। तो नौवें नंबर टूल का नाम है इलिप्स टूल। इलिप्स टूल का उपयोग गोला या अंडाकार गोला बनाने के लिए किया जाता है। इसे क्लिक करें और लेफ्ट बटन को दबाकर ड्रैग करें। आप देखेंगे तो गोला बन रहा होगा। आप चाहें तो अंडाकार बना सकते हैं, जैसा चाहे आप ऐसा आप वृत्त बना सकते हैं। जिस हिसाब से आपको छोटा बड़ा जैसे बनाना हो आप इसकी मदद से गोला बना सकते हैं। अगला टूल हमारा होता है दसवें नंबर का, जिसको बोलते हैं ellipse frame tool. Ellipse frame tool भी सेम इसी की तरह काम करता है। इसकी मदद से भी अंडाकार या फिर गोलाकार बनाने के लिए किया जाता है। डिफरेंस इन दोनों में सिर्फ इतना होता है कि आप इसमें टेक्स्ट भी टाइप कर सकते हैं और उसे कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। अगला एक नौवें नंबर का टूल होता है, इसका नाम है पॉलीगॉन टूल। पॉलीगॉन टूल का उपयोग बहुभुज बनाने के लिए किया जाता है। अभी आपने देखा था हमने आयत या फिर वर्ग बनाया था तो इसमें चार भुजाएं हैं।
आप चार से अधिक भुजा बनाना चाहते हैं, इसे क्लिक करें और ड्रैग करें। आप देखेंगे तो इसमें चार से अधिक भुजाएं बनी हुई हैं। आप इस टूल का उपयोग करके जितने भुजा का बॉक्स बनाना हो या फिर जो कुछ भी आपको इसकी मदद से डिजाइन करना हो, आप इसकी मदद से बना सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इसका सिंपल उपयोग हम सीख रहे हैं कि इसकी मदद से आप बहुभुजाकार आकृति बना सकते हैं। इसे हम डिटेल में एक एक करके सीखेंगे। अगला होता है polygon frame tool. Polygon frame tool का उपयोग सेम पॉलीगॉन टूल के जैसे होता है, मीन्स इसकी मदद से भी आप पॉलीगॉन फ्रेम डिजाइन कर सकते हैं, लेकिन इसमें आप टेक्स्ट भी टाइप कर सकते हैं। टेक्स्ट टाइप करने के लिए टेक्स्ट टूल को क्लिक करना है और इस फ्रेम के अंतर्गत कहीं पर भी क्लिक कर देना है। अब आप अपना टेक्स्ट इसके अंतर्गत टाइप कर सकते हैं जो कि इसी फ्रेम के साथ मूव होगा। मूव करने के लिए सिलेक्शन या पॉइंटर टूल को क्लिक करें और इसे क्लिक करके जहां चाहे वहां मूव करें। आप देखेंगे ये मूव हो रहा है। अगला हमारा है हैंड टूल। हैंड टूल का उपयोग पब्लिकेशन को किसी भी दिशा में मूव करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग खासकर उस वक्त किया जाता है जब हमारा पब्लिकेशन बड़ा हो या जूम हुआ हो या पेस्ट बोर्ड से हमें कुछ भी देखना हो, तो हम इसकी मदद से पेज या पब्लिकेशन को किसी भी दिशा में मूव कर सकते हैं, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। मूव करने के लिए इस टूल को क्लिक करें और लेफ्ट बटन को दबाकर जिधर चाहें उधर मूव करें। पुनः लेफ्ट बटन को छोड़ दें। जैसे छोड़ेंगे पेज वही स्थिर हो जाएगा। पुनः मूव करने के लिए लेफ्ट बटन को दबाएं, होल्ड करके रखें और अपनी दिशा या जिस दिशा में चाहिए उधर मूव करें और फिर लेफ्ट बटन को छोड़ दें। अगला हमारा चौदह नंबर का आखिरी टूल होता है जूम टूल। जूम टूल का उपयोग पेज के किसी भी भाग को जूम इन जूम आउट करने के लिए किया जाता है, मीन्स पेज को बड़ा या छोटा करने के लिए किया जाता है। बड़ा करने के लिए सिंपल इस टूल को क्लिक करें, जैसे प्लस साइन बने तो आप जिस भाग को बड़ा करना चाहते हैं उसे एक काल्पनिक बॉक्स बनाएं। काल्पनिक बॉक्स बनाने के लिए लेफ्ट बटन को दबाएं और उसे ड्रैग करें। जैसे ड्रैग करेंगे वो भाग जूम होता हुआ आपको डिस्प्ले होगा। जूम आउट करने के लिए कंट्रोल बटन दबाएं और इसी की को प्रेस करें, मीन्स लेफ्ट बटन को दबाते जाएं, यह जूम आउट होता चला जाएगा। अगर जो पेज को बड़ा करना होगा तो सिंपल आप क्लिक करते जाएं, जहां पर क्लिक करेंगे वही हिस्सा यहां पर जूम होता हुआ नजर आएगा। और किसी स्पेशल भाग को आपको जूम करना हो तो लेफ्ट बटन दबाएं और एक काल्पनिक बॉक्स बनाएं, वही भाग जूम होकर आपके सामने आ जाएगा। जूम आउट करने के लिए मैंने बताया कंट्रोल की प्रेस करें और वापस क्लिक करते जाएं, यह जूम आउट हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा Pagemaker के अंतर्गत टूल बॉक्स क्या होता है, टूल बॉक्स में कितने टूल होते हैं, इनका नाम क्या है और इनका उपयोग क्या है। साथ ही साथ हमने सीखा कि अगर जो टूल खो जाए, मीन छुप जाए, तो उसे कैसे हम दिखाएंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से बताइए, और अगर जो वीडियो में आपको कोई भी प्रॉब्लम नजर आ रही है तो आप हमें कमेंट में बताइए, मैं उसमें सुधार करने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आ रहा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, इसे दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अन्य लोगों से भी सब्सक्राइब कराइए। मिलते हैं आपको इसको नेक्स्ट पार्ट में, नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।